आठ खिलाड़ी हैं। विराज मुंडे आगे रखी, स्विंग कर दिया है, भिंगड़ी शॉट है, गेंद निकल गई है मिड विकेट पर, छह रन। आखिर में कमेंटेटर भरत पाटिल, आइए हम हम उनका सत्कार सम्मान और स्वागत कर रहे हैं और यही शुभकामना है कि आप इसी तरह आगे बढ़ें और कमेंट्री दुनिया में अपना नाम करें। हालांकि बालकुम से umpire Rohidas Patil one of the genius umpire, Bhiwandi taluka में कई मर्तबा अंपायरिंग की है। गजब का स्ट्रोक, धन्यवाद। चलते हैं क्रिकेट की तरफ। काफी खतरनाक बैट्समैन है, थोड़ा लेंथ में चूके, गजब का भिंगड़ी शॉट था, छह रन। विराज मुंडे प्रीतेश को फोर्स किया है गेंद को वेकेंट एरिया में, गेंद निकल गई है वाइटिश लॉन्ग ऑन पे, छह रन। क्या कहेंगे योगेश इस बल्लेबाजी पर?
जी बिल्कुल, पहली गेंद बाउंसर गेंद थी, उस वक्त भी पुल शॉट मारना चाहते थे, मगर इसके बाद दूसरी गेंद पर गति में परिवर्तन करना चाहते थे। फुल टॉस गेंद थी, उसे उसे भी जड़ा स्क्वायर लेके सीमा रेखा के बाद इस बार हल्की सी पीछे किया था गेंद को विराज ने और लगातार दो गेंदों में दो छक्के जड़ते हुए प्रीतेश जोशी। प्रीतेश जोशी एक आक्रामक बल्लेबाज है और उसी का नजारा यहाँ पर मैदान के बीच दिखाते हुए सर।
बालकुम में प्रीतेश जोशी एक ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने अपने इलाके का नाम ओपन क्रिकेट में भी ऊंचा किया है, लेकिन विराज मुंडे उभरते हुए खिलाड़ी हैं, पलटवार की क्षमता है, लेकिन दो सिक्सर आ चुके हैं। स्कोर आगे बढ़ता हुआ बारह रन बिना किसी विकेट के। टॉस हार के बल्लेबाजी कर रही है बालकुम स्पोर्ट। विराज अच्छी वापसी, जड़ में गेंद, मैदान पे खिलाड़ी, कोई रन नहीं। हैट्रिक के लिए आगासन टीम को तीन हजार का इनाम है कैलाश पाटिल की तरफ से। बैकफुट पे गए, कमाल का कट शॉट, वीरेंद्र सहवाग की याद ताजा होती हुई, चार रन।
बिल्कुल आखिरी वक्त तक गेंद का वेट किया और बेहतरीन स्क्वायर कट के माध्यम से यहाँ पर प्रीतेश जोशी के बल्ले से आता हुआ ये चौका।
अगर अर्धे शतक आता है तो फिर विजय नायडू, ज्ञानेश्वर पाटिल और संदीप सुर्वे की तरफ से दो दो हजार, कुल मिलाकर छह हजार का इनाम फिफ्टी के लिए है। सोलह पे बल्लेबाजी कर रहे हैं Pritesh Joshi. What a player is.
पिछले केंद्रीय राज्य मंत्री चषक में तेज अर्धशतक प्रीतेश जोशी के नाम था। आखिरी गेंद, विराज मुंडे। प्रीतेश को गति परिवर्तन जाल में फंसा दिया था, लेकिन नहीं पहुँच पाए खिलाड़ी। क्या गेंद की थी? लगभग जो ट्रैप बिछा था उसमें लगभग फंसा दिया था। पहले ओवर की समाप्ति, रन बने बालकुम स्पोर्ट के सत्रह बिना किसी विकेट के और पहले ओवर के लिए जो समय लिया गया है वो है चार मिनट।
बिल्कुल sir outside the off stump गेंद को स्लोअर वन किया था। खिलाड़ी भी मौजूद थे वहाँ पर, मगर गेंद और बल्ले का संपर्क अच्छी तरह से हुआ नहीं, उसी कारण गेंद लोमैन लैंड्स में गिरी। अगर अच्छा संपर्क होता तो डीप एक्स्ट्रा कवर पर खिलाड़ी मौजूद थे, सफलता भी पा सकते थे गेंदबाज विराज। और जिस तरह की बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं प्रीतेश जोशी, पहले मुकाबले में उनतीस रन बनाए, दूसरे मुकाबले में चार रन बनाकर आउट हुए थे। और इस मर्तबा पहली ओवर में अपने बल्लेबाजी से सत्रह रन ठोकते हुए।
मैन इन फॉर्म दिन भर अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं। नॉन स्ट्राइक पे भावेश बारिया। अब गेंदबाजी के लिए मरता क्या ना करता केजू मुंडे आए हैं। टेनिस क्रिकेट के रिचर्ड हैडली। सेम फ़ील्ड है, एक खिलाड़ी सर्कल से बाहर निकल गया है। ऑफ़ साइड में सर्कल में बहुत मज़बूत फील्डिंग, पीछे कोई प्रोटेक्शन नहीं है। केजू मुंडे। पहली गेंद पुल कर दिया है, गेंद हवा में, प्रीतेश जोशी आउट। ये दर्शक अब झूमते हुए आगासन के।
बिल्कुल जिस खिलाड़ी के लिए जाल बिछाया था वही खिलाड़ी जाल में फंसते हुए प्रीतेश जोशी एक बड़ा विकेट।
केजू मुंडे की गेंद हल्की सी अंदर आई थी, हालाँकि उतनी शॉट भी नहीं थी, समझ बैठे थे ऊंचाई ज्यादा, डिस्टेंस नहीं मिला, आउट हुए प्रीतेश जोशी।
बिल्कुल हाफ़ ट्रैकर गेंद को पुल करना चाहते थे, मिस टाइम्स तो काफी समय तक गेंद हवा में थी, प्रेशर कैच था, मगर वहाँ पर वो जो खिलाड़ी मौजूद है अनिकेत ने संयम रखा और एक बेहतरीन कैच पकड़ा और प्रीतेश जोशी के पारी का अंत यहाँ से होता हुआ सत्रह का खतरा यहाँ पर बालकुम टीम को लगता हुआ।
देखिए मैच दोनों टीमें शेर दिल है और ये मैच बन के रहेगा। जिन लोगों को नींदें आई है उनकी नींदें उड़ जाएँगी। नए बैटर मैदान में आते हुए भूषण भोईर सामना करेंगे केजू मुंडे का। आते ही केजू मुंडे ने झटका दिया है। ये तमाम यादगार वो पल हैं जो दिखाए जा रहे हैं। भिवंडी के राजा केंद्रीय राज पंचायत मंत्री कपिल पाटिल साहब के।
केजू मुंडे सामना करेंगे भूषण भोईर। तेज तर्रार गेंद, ये तो उनकी खासियत है। गेंद को जब रिलीज करते हैं तो एक अलग ही उनका बॉलिंग एक्शन है। बिल्कुल सर रिचर्ड हेडली,
बिल्कुल अच्छा कंधे का उपयोग करते हुए केजू मुंडे आते ही पहले गेंद पर सफलता अर्जित की, दूसरी गेंद वाइड यॉर्कर। काफी भारी भक्कम शरीर के गेंदबाज है केजू मुंडे और उसी का अच्छा उपयोग यहाँ पर। मैंने पहले भी कहा सर, पृथ्वी जोशी आउट होने के बाद मध्य क्रम पूरी तरह से लड़का लड़खड़ा गया था पिछले मुकाबले में भी।
केजू मुंडे इस मरतबा कवर ड्राइव लगाया, कोई खिलाड़ी नहीं है, तेज आउटफील्ड है, गेंद का पीछा किया जा रहा है। कमाल की फील्डिंग, कमाल की फील्डिंग। एक रन अपने टीम के लिए बचाते हुए तीन रन भागे हैं बल्लेबाजों ने। कमाल की फील्डिंग की, सर्कल से बाउंड्री तक गेंद का पीछा किया। हैट्रिक का इनाम बढ़ गया है, चार हजार रुपये हो गया है। कैलाश पाटिल की तरफ से बीस रन एक विकेट। केजू मुंडे सामना करेंगे अब बल्लेबाज भावेश बारिया। ओ नेस्टी बाउंसर, इनकी बाउंसर बहुत खतरनाक रहती है। पिछले दो मैचेस में हमने देखे हैं। नेस्टी बाउंसर थी, बिल्कुल चेहरे के करीब आई थी, गर्दन का नाप लिया था टेलर की तरह केजू ने बल्लेबाज बारिया का।
क्या गेंदबाजी हो रही है। पहली गेंद बाउंसर थी, उसके बाद दो लगातार वाइड यॉर्कर गेंदें फेंकी और चौथी गेंद बाउंसर। काफी अच्छा वेरिएशन अपने गेंदबाजी में दिखाते हुए यहाँ से केजू मुंडे।
रफ्तार भी उनके पास अच्छी है। तेज गेंद पुल किया है, कंट्रोल पुल शॉट है, हवा में स्ट्रोक है, नो मैंस लैंड में गेंद है, दूसरे की कोशिश और रन आउट। मेरे ख्याल से भावेश बारिया एक रन बना के रन आउट। इक्कीस पे दूसरा विकेट गिरा है बालकुम स्पोर्ट्स का। नए बैटर दीपेश माने पिछले मैच के मैन ऑफ the match रहे थे। सामना करेंगे केजू मुंडे का। दूसरी ओवर की ये आखिरी गेंद है। 21 रन दो विकेटों के नुकसान पे, 21 for the loss of two wickets.
मुकाबला चल रहा है सोहम इलेवन ओम साई स्पोर्ट्स आगासन बनाम गावदेवी स्पोर्ट बालकुम। बालकुम के आवाज भरत पाटिल हमारे साथ हैं और बालकुम से जो अंपायर रहे हैं रोहिदास पाटिल, कमाल की अंपायरिंग की है भिवंडी में आठ नौ साल। इस मर्तबा बल्ले का फेस खुल गया था, गेंद डिपिश गली में एक रन। दो ओवर की समाप्ति, रन बने बाईस, विकेटें गिरी है दो और दो ओवर के लिए जो समय लिया गया है वो ठीक दस मिनट है।
बिल्कुल यहाँ से दो ओवरों का खेल खत्म होता हुआ दो ओवर की समाप्ति बाद टीम आगासन का स्कोर है, टीम बालकुम का स्कोर है 22 रन। यहाँ पर लगभग 11 की औसत से रन गति रोका गया है इस मुकाबले में। काफी कड़ा मुकाबला, कड़ा संघर्ष मैदान के बीच चलता हुआ विराज मुंडे व्यक्तिगत दूसरी और टीम की तीसरी ओर लेकर। अब तक इस प्रतियोगिता में विराज ने बल्ले से और गेंद से काफी बेहतरीन प्रदर्शन किया है। काफी बड़ा मुकाबला बालकुम टीम की जहां तक बात की जाए तो ठाणे शहर से आई हुई है टीम, जहां तक टीम आगासन की बात की जाए तो डोंबिवली से आई हुई टीम भिवंडी के इस सिद्धिविनायक Anjur के मैदान पर जद्दोजहद करती हुई रात के तीन बजकर बाईस मिनट हो चुके हैं। मैदान के बीच कड़वी लड़ाई यहाँ पर दिखाई देती हुई।
थाना परिसर और डोंबिवली परिसर के बीच ये मुकाबला है। कंटिन्यू रखा है विराज मुंडे को, भरोसा जताया है वहां पे केजू मुंडे ने। ओ my God, चाबुक है ये, चाबुक है, कमाल का स्ट्रोक, खींच के मारा, छह रन।
बिल्कुल सर, इस शॉट को देखकर हमें रोहित शर्मा की याद ताजा हो गई। जब जिस तरह से रोहित शर्मा आखिरी वक्त तक गेंद, गेंद का वेट करते हैं, शॉर्ट पिच गेंद जब भी आती है रोहित शर्मा उसे जिस तरह से सिक्स मारते हैं उसी तरह से ये छक्का आता हुआ बल्लेबाज भूषण भोईर के बल्ले से।
भूषण ने दर्शन कराए बाउंड्री के। विराज पिछले मैच से थोड़ा सा गेंदबाजी में ऑफ कलर लग रहे हैं, बहुत दूर दे मारा था, लॉन्ग हैंडल का बहुत अच्छा इस्तेमाल किया था वहां पर। सिक्सर से उछलता स्कोर गावदेवी बालकुम का पहुंचा है अट्ठाईस रन दो विकेटों के नुकसान पे, 28 for the loss of two wickets. Viraj Munde cutter थी, कोई स्ट्रोक ऑफर नहीं किया, वाइड।
दिशा से भटकते हुए गेंदबाज विराज यहाँ पर दबाव और दबाव आता हुआ विराज पर, क्योंकि विराज ने पहले ओवर में भी कुल मिलाकर सत्रह रन खर्च किए थे। जैसे ही उन्हें तीसरी ओवर थमाई गई कप्तान केजू मुंडे द्वारा, पहले गेंद पर छक्का आया, उसके बाद ऑफ स्टंप के बाहर ऑफ कटर डालना चाहते थे, गेंद हल्की सी बाहर हुई, अंपायर ने उसे वाइड करार दिया।
विराज मुंडे इस मर्तबा मिस टाइम स्ट्रोक है, गेंद के नीचे खिलाड़ी छूट गया, क्या टूट गया सपना।
बिल्कुल catches win the matches. Omkar के लिए मौका था बल्लेबाज भूषण भोईर को आउट करने का। मिस टाइम स्ट्रोक थी, पुल करना चाहते थे, दिशा चूक ऑन साइड पर खेलना चाहते थे, मगर गेंद सीधा लॉन्ग ऑन रीजन में आई थी। ओमकार गेंद तक पहुंचे थे मगर कैच को लपक ना पाए। जीवन दान मिला यहाँ पर भूषण भोईर को।
महंगा पड़ सकता है। हालांकि जो गेम प्लान है वो थोड़ा अलग लग रहा है। केजू मुंडे चाहते तो विराज की जगह किसी और को करते और दूसरा ओवर वो डाल सकते थे, क्योंकि पांच पांच ओवर का मुकाबला, ये मुकाबला बहुत अहम है। जीतने वाली टीम सुपर सिक्सटीन की आखिरी टीम बन जाएंगी। अच्छी गेंद, जबरदस्त गेंद। देखिए, हम काटई के माजी सरपंच, माजी उप सरपंच काशीनाथ पाटिल साहब का विशेष धन्यवाद करते हैं। हर साल एवन जोड़ी के शो में उनकी तरफ से बाइक दी जाती है, हर साल उनका साथ रहता है। पिछला मैच तो वो ज़रूर देख रहे थे आगासन का, ये मैच भी अगर देख रहे होंगे तो एवन जोड़ी की तरफ से हम आपका हार्दिक स्वागत करते हैं।
जी बिल्कुल, काटे के उप सरपंच काशीनाथ पाटिल, उनके द्वारा अब तक कई सारे प्रतियोगिता में बाइक दी जाती है। कुल मिलाकर अब तक उन्होंने सत्तर बाइक्स दे चुके हैं अब तक वो स्पॉन्सरशिप के रूप में।
कमाल की गेंद, कमाल की गेंद, कट के अंदर की जानिब आई थी, माने को समझ नहीं आया। सराहना कर रहे हैं माने इस गेंद की। एक अच्छा बैटर भी वो है जो अच्छी गेंद पे सराहना करे। माने ने विराज से कह, कह दिया कि मान गए।
पिछले मैच के hero Dipesh Mane on strike, बाएं हाथ के बल्लेबाज दीपेश।
कटर थी, बैकफुट पे गए, हल्के हाथों से कट किया, पीछे प्रोटेक्शन है, एक रन आता हुआ। स्कोर आगे बढ़ता हुआ बत्तीस पे पहुंचा है, इकतीस पे। रात के सुबह के पहले पैर के भारतीय समय अनुसार तीन बजकर सत्तावीस मिनट हुआ चाहते। आप भी दोनों तरफ के सपोर्टर्स, ये बालकुम के सपोर्टर्स हैं भूमि इंटरप्राइजेस स्टैंड में, और कपिल पाटिल फाउंडेशन में आगासन के सपोर्टर्स हैं। कटर थी, बैकफुट पे गए, हवा में स्ट्रोक है, अब की बार कोई गलती नहीं। एक जीवन दान जरूर मिला था, लेकिन अब की बार आउट हो गए भावेश भूषण भोईर।
तीन ओवर की समाप्ति, रन बने इकतीस, विकेट गिरे हैं तीन।
अच्छी शुरुआत की थी पावर प्ले में टीम बालकुम ने। उसके बाद केजू मुंडे जब गेंदबाजी के लिए आए उन्होंने कमबैक किया, केवल चार रन खर्च किए, उस पांच रन खर्च किए थे उस ओवर में। उसके बाद गेंदबाजी थमाई गई विराज पर। विराज ने पहले गेंद पर छक्का आने के बाद अच्छा कमबैक किया, लगातार डॉट गेंदें फेंकी और भूषण भोईर इस बल्लेबाज को उन्होंने आउट किया। तीन ओवरों के समाप्ति के बाद टीम का स्कोर पहुंचा है इकतीस रन। अब आने वाली बारह गेंदें शेष, बारह गेंदों में बीस रन भी अगर बना लेती है यहाँ से टीम बालकुम तो एक सम्मानजनक स्कोर खड़ा रह सकता है रात के इस समय में सर।
एग्जैक्टली, लेकिन ये नहीं भूलना चाहिए कि पिछला मैच आगासन ने बहुत खूबसूरती से चेस किया था।
जी बिल्कुल, इकसठ रनों का पीछा जब आगासन करने उतरी थी तब करण मढ़वी और साथ ही विराज देशमुख ने, विराज मुंडे ने काफी अच्छी बल्लेबाजी की थी उस मुकाबले में। मगर सर वो गेंदबाजी अलग थी, ये गेंदबाजी अलग है। अब तक इस प्रतियोगिता में आज का दसवां दिन है और जिस तरह से गेंदबाजी बालकुम के गेंदबाजों के लिए काबिल तारीफ।
सत्रह रनों की ड्रीम शुरुआत दी थी प्रीतेश जोशी ने। नए बैटर मैदान में आ चुके हैं रोहित पाटिल और गेंदबाजी में परिवर्तन नागराज मुंडे को लगाया गया है। समय में कॉपरेट करें आगासन, आपको ये ओवर चार मिनट में करना होगा। नागराज मुंडे पहली गेंद ऑन ड्राइव किया, लॉन्ग ऑन पे खिलाड़ी, एक रन, बत्तीस पे पहुंचा स्कोर।
अब तक तो मैं कहूंगा कि टॉस जीतकर फील्डिंग करने का फैसला सही साबित होता हुआ टीम आगासन का, जिस तरह की गेंदबाजी अब तक हो रही है मैदान के बीच। प्रीतेश जोशी, मैंने पहले कहा था प्रीतेश जोशी एक रीढ़ की हड्डी है टीम बालकुम की, और जैसे ही प्रीतेश जोशी जहां से आउट हुए पूरी तरह से मध्यक्रम हल्का सा लड़खड़ाता हुआ अब तक।
नागराज मुंडे रोहित को बैकफुट पे गए, पंच किया, डीप कवर में खिलाड़ी है, खराब फील्डिंग और जहां एक या दो रन थे वहां चार रन, मिस जज किया था वहां पे। चौका आता हुआ रोहित पाटिल के बल्ले से खाता खुला रोहित का। बालकुम का स्कोर छत्तीस रन तीन विकेट। नागराज मुंडे सामना करेंगे रोहित पाटिल। अच्छा पंच किया था बैकफुट पे जाकर।
सीधा स्ट्रोक है, डाउन the ground खेला है, कमाल की फील्डिंग। जो गलती कवर के फील्डर ने की थी वो गलती नहीं की और तीन रन बचाए ओमकार पाटिल ने।
जी बिल्कुल, अच्छी फील्डिंग, अपना 100 परसेंट कमिटमेंट दिखाते हुए आगासन के खिलाड़ी। पिछले गेंद पर खराब फील्डिंग हुई थी, मिस फील्डिंग हुई थी, उसी कारण चौका आया था, मगर इस मरतबा हाफ वॉली गेंद थी, रोहित पाटिल ने सीधा straight straight down the ground गेंद को खेला था, मगर वहां पर अच्छी फील्डिंग अपनी टीम के लिए कुछ रन रुकाए वहां पर टीम आगासन के खिलाड़ी ने।
कमाल का एफर्ट, पंजा गाड़ लिया था गेंद पे, जिस तरह शिकार पे शेर पंजा गाड़ लेता है।
जी बिल्कुल, जिस तरह से सर क्रिकेट में गेंदबाजी और बल्लेबाजी अच्छी होनी चाहिए, उससे ज़्यादा जिस जिस टीम की फील्डिंग अच्छी होगी वो अच्छा प्रदर्शन करेगी।
मुंडे की गेंद जड़ में थी, बल्ले के जड़ में लगी, शॉर्ट लेग पे गई, एक रन। स्कोर आगे बढ़ता हुआ अड़तीस, ओवर नंबर चार चल रहा है।
फोर्थ ओवर इन प्रोग्रेस, काफी अच्छी गेंदबाजी अब तक नागराज मुंडे द्वारा भी। इस मरतबा फिर से एक बार रोहित।
नागराज मुंडे रोहित पाटिल के लिए चॉप करने की कोशिश, खराब फील्डिंग, फिर वन टू का फोर, चार रन। आप गुस्से से लाल पीले हो गए हैं आगासन के कप्तान। ये देखिए बल्ला लगा था, गेंद दोनों पैरों की दरार से फरार, तेज आउटफील्ड है, सरकती भी पहुंची, चार रन।
जी बिल्कुल, इस तरह की मिस फील्डिंग को ही भी कप्तान नहीं चाहेगा, क्योंकि केजू मुंडे एक एग्रेसिव कप्तान है, वो पूरी तरह से जी जान लगा देते हैं अपनी ओर से मुकाबले में।
बहरहाल रन आते हुए, इसीलिए क्रिकेट में अगर और मगर को जगह नहीं, क्रिकेट में जर आणि तर नहीं चालत, किंतु परंतु का तो सवाल ही नहीं उठता है।
खराब फील्डिंग के वजह से इस ओवर में अब तक दो चौके आए हैं यहाँ पर टीम बालकुम के लिए, वो भी रोहित पाटिल के बल्ले से। इसी तरह की बल्लेबाजी करनी होगी रोहित पाटिल को आने वाली सात गेंदें शेष है इस इनिंग की।
नागराज थोड़े नाराज हैं, नागराज एच इस मर्तबा फिर बच गए वहां पर। दोनों खिलाड़ी मेरे ख्याल से दोनों तरफ बचे, लग गया है यहाँ, रन आउट हो गए, लेकिन माने
डायरेक्ट हिट दीपेश माने आउट हुए आखिरी गेंद पर। इसी के साथ तो चार ओवरों का खेल यहाँ से खत्म होता हुआ। चार ओवर के समाप्ति के बाद स्कोर पहुंचा बयालीस रन। अभी भी पहले इनिंग की छह गेंदें शेष, काफी कड़ा मुकाबला चलता हुआ मैदान के बीच।
केंद्रीय पंचायत राज्य मंत्री चषक 2024 का कारवां आज का दसवां दिन।
देर देर रात Anjur गांव से विजय चौहान जी हमसे जुड़ चुके हैं, आपका हम हार्दिक स्वागत करते हैं। ओवर समाप्त होते हुए चार कुल स्कोर है बयालीस, विकेटें गिरी है चार। Four two four overs four wickets, four two four four. नए बैटर चेतन आए बल्लेबाजी को और डेथ ओवर में गेंदबाजी के लिए अनिकेत मुंडे को लगाया गया है। थोड़ा अलग ही बॉलिंग एक्शन है उनका। कौन सी टीम सुपर सिक्स में, सुपर सिक्सटीन में पहुंचेंगी? क्या खूबसूरत आधा चांद दिखाया जा रहा है। पूछा जो उनसे मैंने कि चांद निकलता है किस तरह, चेहरे से जुल्फ को झटका दिया कि यूं।
गेंदबाज अनिकेत मुंडे आए हैं गेंदबाजी के लिए, आखिरी और स्लॉगर में गेंदबाजी के लिए।
इस मर्तबा अगेंस्ट the turn खेला है, बहुत बढ़िया कोशिश, कमाल का कैच, कमाल का कैच, not easy, कभी भी आसान नहीं रहता है गेंदबाज के लिए। ये देखिए थोड़ा रुक कर गेंद आई थी, स्ट्रोक को पहले जमा दिया और गेंद आसमान में, what a catch.
बढ़िया एफर्ट, रोहित पाटिल जैसे आक्रामक बल्लेबाज को यहाँ पर पहली गेंद में आउट किया, सफलता अर्जित करते हुए गेंदबाज अनिकेत। अनिकेत की जहां तक बात की जाए सर, पिछले मुकाबले में काफी महंगे साबित हुए थे, इनके खिलाफ तीन छक्के आए थे जब इनके खिलाफ बल्लेबाजी कर रही थी टीम। कोन गांव के बल्लेबाजों ने तीन छक्के जड़े थे इनके खिलाफ, मगर इस मर्तबा फिर से एक बार कप्तान केजू मुंडे ने इन पर विश्वास दिखाया है और पहले गेंद पर आते ही सफलता अर्जित की।
इस तरह की कंडीशन में अगर स्पिन गेंदबाजी, बल्लेबाज को जल्दी आना है अथवा आपको पेनल्टी दी जाएंगी। बालकुम इस बात का ध्यान रखे। फिर वही शॉट, लेकिन इस मर्तबा थोड़ा पीछे। बॉलिंग लाजवाब, लेकिन रनिंग बिटवीन the wicket भी लाजवाब। दो
जी बिल्कुल, विद the spin खेलना चाहते थे सर, मगर गेंद बल्ले पे पूरी तरह से चढ़ी नहीं।
अगेंस्ट the spin खेला था, अगेंस्ट the turn खेला था वहां पर, यही कारण था कि गेंद विकेट कीपर बॉलर के पीछे गई थी। टर्न के साथ खेला है, अच्छा कट शॉट है, पीछे प्रोटेक्शन है, लेकिन दूर से आए हैं खिलाड़ी, दो रन बनाए।
ये विद स्पिन खेला था, टर्न का इंतजार किया था, लेट खेला था, लेकिन ग्रेट खेला था।
जी बिल्कुल, अगर इसी तरह से सिंगल डबल से भी रन को आगे बढ़ाया जाएगा तो एक अच्छा स्कोर खड़ा कह सकते हैं, क्योंकि जहां तक बालकुम की गेंदबाजी की बात की जाए तो अच्छे गेंदबाज है उस टीम में।
छियालीस रन हो चुके हैं। तेज गेंद, खराब शॉट, एक रन जरूर बना है, एक से ज्यादा कुछ भी नहीं।
अच्छी गेंदबाजी अब तक गेंदबाज अनिकेत मुंडे द्वारा। चार गेंदें हो चुकी है इस ओवर की, कुल मिलाकर पांच रन दिए हैं अब तक इस ओवर में। स्लॉग ओवर में इस तरह की गेंदबाजी, कप्तान खुश।
आधा अधूरा, आधा अधूरा शॉट था। दो गेंदें बची है। डेथ ओवर की स्कोर है बालकुम स्पोर्ट्स का 47। अनिकेत हवा में गेंद, फील्डर है लेकिन कैच छूटा। बॉलिंग बहुत लाजवाब हो रही है लेकिन यस is out. एक गेंद में आप दो बार नहीं बच सकते, ये साबित हो चुका है।
फिर से एक बार अच्छी गेंद थी यहाँ पर अनिकेत थी, हवा में गेंद काफी समय तक थी, केजू मुंडे द्वारा कैच छूटा और दूसरे रन लेने के प्रयास में रन आउट। जी बिल्कुल, रवि शास्त्री हर वक्त कहते हैं never run on miss fielding. Miss fielding में आप अगर रन लेंगे तो आपको इसका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। अच्छी थ्रो थी ऑन the stump, करण ने कोई चूक नहीं की। एक और सफलता अर्जित, अर्जित करते हुए टीम आगासन।
क्रि-, क्रिकेट का मैनुअल है कि never take a chance on misfield, लेकिन सुनील गावस्कर हमेशा कहते थे कि never take a run on misfield. 48 run, एक गेंद बची है। अच्छा ओवर चल रहा है, डेथ ओवर, केवल 6 रन दिए हैं।
आखिरी गेंद इस इनिंग की, क्या अनिकेत मुंडे, अनिकेत मुंडे के ऊपर भी दबाव होगा। नए बल्लेबाज आए हैं बल्लेबाजी के लिए टीम बालकुम स्पोर्ट्स की ओर से। महेश पाटिल आखिरी गेंद का सामना करने के लिए आए हैं यहाँ पर।
अंडर 50 अगर ये टोटल रहा तो फिर चेसिंग में दबाव नहीं आएगा। अबव 40 गया, बड़ा शॉट आया तो हल्का सा दबाव बढ़ जाएगा। अनिकेत स्विच हिट की कोशिश किया भी, लेकिन फील्डर हैं, एक दूसरे को पकड़ रहे हैं, गेंद को बाद में पकड़ा और इस बीच 2 रन भाग लिए बल्लेबाजों ने। तो कुल मिला के रन बने पूरे 50, इक्यावन की चुनौती है। आप बने रहिए हमारे साथ, हम यूं गए और यूं आए।
केंद्रीय पंचायती राज्य मंत्री चषक 2024 आज का दसवां दिन, दसवें दिन का आखिरी मुकाबला हम देख रहे हैं यहाँ पर। ठाणे परिसर की टीम बालकुम और दूसरी तरफ डोंबिवली परिसर आए हुई, डोंबिवली परिसर से आई हुई टीम आगासन। आगासन टीम ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया था, बल्लेबाजी के लिए आमंत्रित किया था टीम बालकुम स्पोर्ट्स को और उसके पश्चात निर्धारित 30 गेंदों में 50 रन बनाए टीम बालकुम ने और इक्यावन रनों का लक्ष्य रखा गया है। यहाँ पर टीम आगासन जब रनों का पीछा करने के लिए आएंगी। चलिए आरंभिक बल्लेबाज जल्द से जल्द आप मैदान में आए।
इस वक्त ऑनलाइन बालकुम स्पोर्ट के शुभ चिंतक धीरज भोईर भी हमसे जुड़ चुके हैं। आपका हार्दिक स्वागत है। देर रात अपनी टीम की जीत के लिए मचल रहे हैं, जबकि कमेंटेटर भरत पाटिल भी जुड़ चुके हैं। आपका भी हार्दिक स्वागत।
आरंभिक जोड़ी मैदान के बीच आती हुई करण बेड़ेकर और विनायक मुंडे। विनायक मुंडे ने पिछले मुकाबले में भी अच्छी शुरुआत दी थी, साथ ही करण मलवी जो कि पिछले मैच के हीरो, काफी अच्छी बल्लेबाजी की थी उन्होंने टीम कोनगांव के सामने।
बिल्कुल, करण बेडेकर बहुत अच्छी बल्लेबाजी करते हैं और इस तरह की स्थिति में विराज मुंडे वन डाउन आ ही जाएंगे पिछले मैच की तरह। और टू डाउन पे मैं नहीं समझता कि केजू मुंडे किसी तरह का रिस्क लेंगे।
तीस गेंदों में इक्यावन रनों की ज़रूरत यहाँ पर। आसान तो नहीं कहूँगा सर, क्योंकि जिस तरह की गेंदबाजी बालकुम टीम के पास है, अब तक यहाँ से दो मुकाबलों में खे, दो मुकाबले खेले टीम बालकुम ने। पहले मुकाबले में उन्होंने 33 रन के स्कोर पर पूरी टीम को ऑल आउट किया था। उसके बाद जब दूसरे मुकाबले में उन्होंने 40 रनों पर टीम को रोका, अब यहाँ पर उन्होंने पहले बल्लेबाजी करते हुए पचास रन बनाए और इक्यावन रन का लक्ष्य रखा है। क्या ये
लेकिन वो टीमें अलग थी, ये टीम का पावर अलग है। आगासन। खेल की शुरुआत होती हुई पहली गेंद। बेडेकर को आते ही तान दिया आसमान में, पीछे खिलाड़ी है, देखते रह गए, छह रन। ये है बेडेकर, ये है सिट्टिया, ये है टालिया।
जी बिल्कुल।
कैलाश पाटिल ने कहा है, सिक्सर की हैट्रिक लगती है तो तीन हज़ार का इनाम चौकों के लिए भी।
बेड़ेकर बेड़ेकर क्रीज में रुके हुए थे, जैसे ही गेंद उनके रडार में आए, तान दिया। काफ़ी देर गेंद हवा में थी, मगर काफ़ी अच्छा संपर्क था गेंद और बल्ले का, उसी कारण पहले ही गेंद पर छक्का जड़कर आगाज़ करते हुए इस इनिंग का।
अमोल भोईर, करण को इनफील्ड के ऊपर से खेलने की कोशिश, शॉट नहीं दमदार था, एक ही रन मिलेगा। स्कोर आगे बढ़ता हुआ आगासन का सात रन बिना किसी विकेट के।
अच्छी शुरुआत, ताबड़तोड़ शुरुआत करण बेड़ेकर के बल्ले से आती हुई थी। जिस तरह से पिछले इनिंग को जहाँ से छोड़ा था, उस वहीं से ही शुरुआत करते हुए करण बेड़ेकर पहले गेंद पर छक्का, दूसरे गेंद पर भी इनसाइड आउट के माध्यम से इनफील्ड को क्लियर करना चाहते थे, मगर शॉट में हल्का सा दम कम था, उसी के उसी के कारण यहाँ पर केवल एक रन मिला।
विनायक मुंडे सामना करे अमोल भोईर का। प्रीतेश जोशी इस बात का ध्यान रखें कि पहले चार ओवर के लिए 20 मिनट है, किसी भी टीम को बख्शा नहीं जाएगा समय के मामले में। अपने स्टेप में चूके डेड बॉल।
कड़ा संघर्ष, एक तरफ़ बालकुम की अच्छी गेंदबाजी तो दूसरी तरफ़ आगासन की अच्छी बल्लेबाजी। दोनों ही टीमों के बीच कांटों की कांटे की टक्कर चलती हुई रात के तीन बजकर छियालीस मिनट हो चुके हैं इस सिद्धि विनायक Anjur के मैदान पर सर।
अमोल विनायक को बढ़िया गेंद, अपील होती हुई कॉट बिहाइंड की, अंपायर टच से मस्त नहीं, उत्साह में ज्यादा विश्वास में कम।
जी बिल्कुल, काफी लाउड अपील की गई थी, अंपायर के ऊपर प्रेशर डाला गया था, मगर अंपायर तस्ते महेश न होते हुए काफी कड़ा मुकाबला चल रहा है। लाउड अपील की कीपर रोहित पाटिल द्वारा।
अच्छा निर्णय, अच्छा निर्णय अंपायर का, जोश में अपील की गई थी।
तीसरी गेंद डॉट, बल्लेबाज विनायक मुंडे बाएं हाथ के बल्लेबाज है।
देखना है कि विनायक मुंडे अपनी टीम के लिए क्या सफलताओं के गाड़ देते झंडे। बने रहिए हमारे साथ। फुल टॉस गेंद इनफील्ड के ऊपर से खेला है, पीछे से खिलाड़ी, खराब फील्डिंग, चार रन।
फुल टॉस गेंद थी सर, ऑन साइड पर खेलना चाहते थे, मगर इस मर्तबा भी गेंद पूरी तरह से बल्ले पे चढ़ी नहीं थी, उसी के कारण गेंद सीधा लॉन्ग ऑन के रीजन में आई थी। वहां पर खिलाड़ी मौजूद थे, प्रयास किया था उन्होंने, मगर वो गेंद तक पहुंच ना पाए और उसे कारण चौका।
मिड ऑन के ऊपर से खेलना चाहते थे, लॉन्ग ऑफ के खिलाड़ी बहुत स्टैटिश थे, पहुंचे जरूर थे लेकिन कैच को लपक नहीं पाए।
अच्छी और ताबड़तोड़ शुरुआत यहाँ पर पी वन के इस ओवर में। गेंदबाज अमोल भोईर के खिलाफ यहाँ पर आक्रामक रूप धारण करते हुए विनायक मुंडे और करण बेड़ेकर की ये जोड़ी। अगली गेंद अमोल भोईर।
फिर से हेलीकॉप्टर उड़ाया है लेकिन safe landing. Miss time strokes हो रहे हैं लेकिन रन भी आ रहे हैं। इन दो रन से स्कोर आगे बढ़ता हुआ आगासन का पहुंचा है तेरह रन।
अमोल भोईर की आखिरी गेंद, अब तक तेरह रन खर्च कर चुके हैं यहाँ पर। करण बेड़ेकर ने पहली गेंद पर छक्का जड़ा, उसके बाद सिंगल, तीसरी गेंद जरूर डॉट आई थी, चौथी गेंद पर चौका और इस गेंद पर दुक्का। आखिरी गेंद अमोल भोईर लेके आते हुए विनायक मुंडे के लिए। इस मर्तबा तान दिया है, फिर से एक बार हवा में गेंद, मौका बन सकता है, इस मर्तबा कोई चूक नहीं। पहली सफलता, तेरह के स्कोर पर गिरता हुआ पहला wicket Vinayak Munde back to the pavilion.
लगातार हेलीकॉप्टर खेलना चाहते थे, फिर आगे रखी हुई गेंद थी, miss time stroke, soft dismissal. एक ओवर तेरह बचे हुए चार ओवर में यहां से जीतने के लिए जो रन है अड़तीस। पहले ओवर के लिए जो समय लिया गया है चार मिनट का।
विनायक मुंडे इनके आउट होने के बाद आने वाले नए बल्लेबाज है विराज मुंडे। 24 गेंदे 38 रन जीतने के लिए टीम आगासन को यहां से विराज मुंडे आए हैं। अब क्रीज पर देखना होगा, जब गेंदबाजी कर रहे थे विनर विराज मुंडे तो गेंदबाजी के वक्त उन्होंने काफी रन लुटाए थे, क्या यहाँ पर बल्ले से उन रन को कवर कर पाएंगे विराज मुंडे?
देखिए क्लास बहुत बड़ा है उनका और पिछले दो सालों से इस खिलाड़ी ने बहुत बड़ी उड़ान भरी है। सामना करेंगे बेड़ेकर, करण बेड़ेकर।
गेंदबाजी में लगाया गया है मोर्चे पे सिंह को, सिंह की पहली गेंद वाइट। गुल्लू सिंह, गोलू सिंह हालांकि एक मैच के मैन ऑफ the match रहे थे, छह रन देकर चार विकेटें ली थी गोलू सिंह ने।
बिल्कुल गोलू सिंह ने अब तक अपने गेंदबाजी से इस प्रतियोगिता में छाप छोड़ी है, उसी पर यहाँ पर जिम्मेदारी दी गई है कप्तान प्रीतेश जोशी द्वारा। करण बेड़ेकर अगली गेंद।
गोलू सिंह अच्छी गेंद गुड लेन पे पड़ने के बाद अतिरिक्त उछाल के साथ पहुंची विकेट कीपर के पास।
अच्छी शुरुआत इस ओवर में गोलू सिंह के माध्यम से। अब समीकरण 23 गेंदों में 37 रनों की जरूरत। काफी कड़ा संघर्ष चलता हुआ दोनों ही टीमें मैदान में जद्दोजहद करती हुई। गोलू सिंह की अगली गेंद।
गोलू सिंह बेड़ेकर को खींच के मारा है, फुल पावरफुल, छह रन। क्या गजब का स्ट्रोक है, हल्की सी पीछे रखी हुई गेंद थी, बहुत जल्दी अपने आप को पोजीशन किया और ये कमाल का स्ट्रोक है, गजब का शॉट।
क्या बढ़िया शॉट आए है यहाँ पर करण बेड़ेकर के बल्ले से। हाफ ट्रैकर गेंद थी, आखिरी समय तक गेंद को देखा, जब गेंद उनके पाले में आई ताकत का भरपूर उपयोग किया। पावर हिटिंग बल्लेबाजी करण बेड़ेकर द्वारा, अकल्पनीय, अद्भुत, अविश्वसनीय बल्लेबाजी करण बेड़ेकर की आज के दिन में हमें दिखाई देती हुई केंद्रीय पंचायत राज्य मंत्री चषक 2024 के 10वें दिन में टीम आगासन के लिए।
तीन बज के इक्यावन मिनट पे जब ये शॉट आप खेलते हैं तो ये पता लगता है कि आपका टैलेंट कितना ऊंचा है। बेड़ेकर मानो पीछे पड़ गए, बालकुम के, के मैच लेके उड़ेंगे। स्कोर उड़ता हुआ पहुंचा है बीस पर, गेंदे बची है, फ्लिक कर दिया है, पिकअप शॉट है, छह रन। शोर उभरता हुआ, सिट्टियां बज रही है, तालियां बज रही है और ये बज सकती है अगर सुबह के चार बजे तो महाराष्ट्र के एवन जोड़ी के ही शो में।
वाकई में काबिल तारीफ बल्लेबाजी यहाँ पर करण बेड़ेकर द्वारा। जैसे ही गेंद उनके पैरों पर आई, जिस तरह से बल्ला घुमाया, मानो इस गेंद पर लिखा था ये गेंद छह रनों के लिए जाएंगी। लगातार दो गेंदों में दो छक्के यहाँ पर बल्लेबाज करण बेड़ेकर की ओर से आते हुए। अब इस छक्के की मदद से समीकरण बदलता हुआ अब निर्धारित 21 गेंदे 25 रनों की जरूरत टीम आगासन को।
गोलू सिंह की नींद उड़ गई होंगी जिस तरह से दो पड़े उन पर। अब आधा रास्ता पार किया आगासन ने, यहां से पच्चीस रन और चाहिए बीस गेंदों पर।
21 गेंदों पर 21 गेंदों पर 25 रन। कमाल की बल्लेबाजी कर रहे हैं करण बेडेकर।
जश्न का माहौल यहाँ पर दिखाई देता हुआ इस वक्त आगासन के खेमे में जिस तरह की बल्लेबाजी करण बेड़ेकर के द्वारा की जा रही है।
गोलू सिंह गति परिवर्तन सामने भेज दिया है, छह रन, तीन में तीन ठोक डाले एंड करण कैलाश पाटिल के तीन हजार रुपए जीत चुके हैं सिक्सर का हैट्रिक लगाते हुए और करण बेडेकर ऑन फायर।
तीन हजार। बढ़िया बल्लेबाजी, इस बार भी हाफ वॉली गेंद थी, जिस तरह से बैट का फेस खोला, सीधा लॉन्ग ऑन के खिलाड़ी के मस्तक पर दस्तक देकर गेंद सीमा रेखा के बाहर छह रनों के लगे गई। तीन गेंदों में तीन छक्के। मानो करण बेड़ेकर सोच के आए कि इस मुकाबले को हमें जल्द से जल्द खत्म करना है कि जिस तरह की बल्लेबाजी मैदान के बीच हो रही है सर।
सिंह सोच रहे होंगे कि ये सीन उन्हें देखने ना पड़े डबल। सिंह मुड़ते हुए सिंह के सामने किंग, चार पे चार, क्या बल्लेबाजी कर रहे हैं, मूड बना दिया है करण बेडेकर ने।
किसने सोचा था कि बालकुम टीम का ये हाल होगा यहाँ से? वही बालकुम टीम ने पिछले दो मुकाबलों में काफी अच्छी गेंदबाजी की थी और इस मुकाबले में गोलू सिंह के ऊपर जिस तरह से करण बेड़ेकर हावी हुए, काबिल तारीफ।
डग आउट का नजारा देखिए, खुशी का माहौल। यस,
प्रभावशाली बल्लेबाजी सर करण बेड़ेकर द्वारा।
चार विकेटें ली थी, छह रन देकर गोलू सिंह ने चार सिक्सर खाए हैं।
सभी का दिल जीत लिया यहाँ पर करण बेड़ेकर की बल्लेबाजी ने, चार में चार ठोके। अभी भी आखिरी गेंद,
एक और, एक और गेंद मैदान के बाहर, तारामंडल में छह रन। तालियां होना चाहिए करण बेडेकर के लिए।
जी बिल्कुल, सर्वगुण संपन्न बल्लेबाजी, प्रतिभा से भरपूर करण बेड़ेकर ने पांच गेंदों में पांच छक्के जड़कर होश उड़ा दिए यहाँ पर टीम बालकुम के गेंदबाजों के।
आगासन के बल्लेबाज करण बेडेकर की आग उगलती हुई बल्लेबाजी और आग बगोला हो गए गेंदबाज गोलू सिंह। पांच पे पांच दे दिए उनको। आठ गेंदों में कितने पे बल्लेबाजी कर रहे हैं? सैंतीस। अब कितने चाहिए? छह सिक्सर लगा चुके हैं।
अठारह में सात चाहिए। प्रीतेश जोशी सर खुजाते हुए, किसी ने कमर पे हाथ दिया है, कोई सर पे हाथ दे रहा है। क्या बल्लेबाजी है। This is the outstanding amazing incredible batting. Agasan के बल्लेबाज करण बेडेकर की आग उगलती हुई बल्लेबाजी। और
जी बिल्कुल, अब तक इस प्रतियोगिता में इतने आखिरी के रात के चार बज चुके हैं और इस तरह की बल्लेबाजी अब तक किसी टीम द्वारा की नहीं गई थी, मगर अब यहाँ पर करण बेडेकर अपने बल्ले से जलवे बिखरते हुए केंद्रीय
नहीं, आप ये तो नहीं कह सकते, ये बल्लेबाजी बहुत बार हुई है, लेकिन ये बल्लेबाजी इसलिए खास है कि उस गेंदबाज ने पिछले मैच में छह रन देके चार विकेट लिए तो उसको पांच पे पांच सिक्सर, not easy.
बिल्कुल अच्छी बल्लेबाजी करण बेडेकर की आज के रात में जितनी प्रशंसा की जाए उतनी कम।
प्रथमेश मात्रे ने चेस करते हुए फुंडे के लिए इसी समय अर्धशतक लगाया था। पहली गेंद दबाव, वाइड। अब कितने चाहिए? प्रीतेश जोशी आए हैं। प्रीतेश जोशी ने गुस्से में गेंद अपने हाथ में लिए।
बिल्कुल पूरी तरह से दबाव झलकता हुआ है यहाँ पर बालकुम के सभी खिलाड़ियों के ऊपर।
विराज के लिए टर्न कर दिया, एक रन बना। विराज ने स्ट्राइक दिया है फायरमैन करण बेडेकर के पास। यहां से कितने चाहिए? पांच। क्या जोश है, सिट्टियां बज रही है, शोर उभर रहा है। इस मर्तबा ऊपर लगी है लेकिन फील्डर से दूर गई है, एक रन। हालांकि जहां खेलना चाहते थे वहां नहीं खेला था। अब लग रहा है विराज को डगआउट से इशारा आ रहा है, आपको खेलना है, सिंगल नहीं। और अच्छी गेंद, लेग ब्रेक।
प्रीतेश जोशी है गेंदबाजी पर यहाँ पर, जीत के लिए चार रनों की जरूरत।
प्रीतेश जोशी को उस वक्त मोर्चे पे लगाया गया है जब रखवाली बेमाने। खेल दिया है, छह रन।
इस बार
आज की रात बन गई आगासन की बात। Congratulation Keju Munde and all team. Hard luck Pritesh, hard luck Balkum. Man of the match, man on fire, Karan Bedekar. Karan Bedekar, आपको थोड़ा जल्दी आना है प्लीज। बल्ला दूसरे को दे और आ जाए। आगासन सुपर 16 में पहुंची है। Congratulation Keju Munde and all team.
करण करण बेडेकर प्लीज हालांकि जीत।